हेलो डियर स्टूरेंट्स आज हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे किलास 11 सीबेसी हिंदी सिलेबस जी हाँ जिने स्टूरेंटों के पास किलास 11 में हिंदी है देखे मैं हिंदी आपके बारे में बता दूँ कि हिंदी आपके पास एक्षिक होनी चाहिए एच्छे का मतलब elective होता है आपके पास देखिएगा आपके स्कूल में जो है हिंदी elective लगी हुई है देखिएगा मैं आपको बता दूँ इसे भी जान ये जिए कि 80% स्कूलों में सरकारी स्कूलों में हमारी हिंदी elective ही लगी हुई है और जादे तर जो private school होते हैं वहाँ पर English hard level की होती है और पर हिंदी थोड़े हले के हेले की होती है और इसलिए यहाँ पर आपको English हले की पड़ाई जाती है और हिंदी थोड़ी hard दे दिजाती है जिसे हम इंदी age 8 भोलते हैं यानि की हिंदी elective ठिक जिसका अपका goods record है 002 तो मैं बात करूँगा हिंदी का किलास 11 का जो डिलीट हुआ है सिलेवस COVID-19 के करण जैसे कि आप सभी को पता ही होगा COVID-19 के करण आपका 30% सिलेवस डिलीट हो गया है अब आपको कितना छोड़ कर पढ़ना है ठीक है तो मैं आपको बता दूँ कि आपको कौन कौन सी चीज़ें आपकी डिलीट करी गई है पूरी तरह से देखिए इस बात का ध्यान रखेगा आपकी जो है 11 किलास में हिंदी की टोटल तो वैसे 3 बुक होती है पुआ है नंबर बुक का नाम है अंत्रा नंबर सेकेंड बुक का नाम है अंत्राल और अभिवेक्ति आर्माद्यम ठीक है जो सारा जो डिलीट हुए हैं चीजें जो डिलीट हुई है वो केबल एक ही किताब से डिलीट हुई है अंतरा किताब से ठीक है अंतराल से कुछ डिलीट नहीं हुआ और अभी वैक्ति माध्यम जियों का तियों है ठीक है तो हम बात करेंगे अंतरा यानि कि अंतरा के गद्ध खंड और काब्वे खंड से कौन-कौन से चैप्टर आपके डिलीट करें हैं CBSC ने अब की बार तो देखी आपके हमारे गद खंड में एक राइटर है जिनका नाम है गजानन मादव मुक्तिवोध इनका एक चैप्टर है नई की जनम कुंडली एक ये चैप्टर डिलीट कर दिया जा चुका है आपको इसे पढ़ने आपका अगला चैप्टर है ये भी पूरी तरह से डिलीट है जो बढ़तेंदू हरिश्चंदर ने लिखा है जिसका नाम है भारत वर्स की उन्नती कैसे हो सकती है ठीक है भारत वर्स की उन्नती कैसे हो सकती है तो ये जो गद खंड है देखी गद खंड और कब खंड में अं कविताओं की तरफ बात करें यानि कि अंत्रा में आधी किताब आपकी कविता आधारीत है और आधी किताब जो है आपकी पैसिज आधारीत है यानि कि गद्द आधारीत है अब कवे खंड की बात करें तो हमारे कभी हैं कभी देव की कविता हटी है हसी की चोट सपना और सुमित्रा नंदन पंत के दुवारे लिखी गई ये कभीता है संध्या के बाद तो संध्या के बाद भी ये पूरी तरह से डिलीट कर दी जा चुकी है आपकी अगली कभीता है नरंदर सर्मा ने लिखी थी नेंद उचट जाती है ये भी पूरी तरह से डिलीट कर दी जा चु हमारे जो हैं चार कभीताइं दिलीट हुई हैं देखा जाये तो कभीताएं देब की मिला देँगे तो तीन मैं एक ही जोड़ रहाँ देब की एक ही कभीता मानी जाएगी ठीक है लेकिन ये एक चैप्टर मान लीजी है या तो एक अंस लेकिन अगर बैसे देखोगे आप ये 3 और 3 6 6 का feliz हटी हैं और गद खंड से महारे जहे है चेप्टर हटे हैं ठीक है तो यह था 11 क्लास का डिलीट किया गया असले बस और इसके अलावा जितना भी सारा आपका बचा। ठीक है यह कीता आपन को की किताबों के index में आपको देखने के लिए मिल जाएगा तो आपको जब यह याद रहेगा हमें क्या छोड़ना है तो आप वो अच्छी तरह से टार्गिट करके पढ़ पाओगे कि हमें इस दोरान क्या पढ़ना है 11th किलास में तो हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसी ही और नई वीडियो पाने के लिए तब तक के लिए दीजिए इजाजत थेंक्यू